हमने टर्म सिंबल तो ग्राउंड स्टेट में तो फाइंड कर लिया था, लेकिन आपको पॉसिबल टर्म यानी पॉसिबल में से अलाउड कितना है वो कैसे आपको कैलकुलेट करना है, तो उसके लिए मैं यहाँ p2 का एक एग्जांपल आपको पॉसिबल टर्म के लिए बता दूँ, ठीक है। p2 है तो उसमें दो इलेक्ट्रॉन है, वो फिलअप हो गया, ठीक है। आप अब आपको क्या करना है, p2 है उसकी पॉसिबिलिटी आपको चेक करनी है। p2 में इलेक्ट्रॉन है वो अप फील्ड में भी रह सकता है, एक अप फील्ड में दूसरा डाउन फील्ड में भी रह सकता है, ठीक है। तो आपको उसके लिए स्पिन मल्टीप्लिसिटी यहाँ निकालनी है, टू एस प्लस वन मैंने लिखा है, ठीक है। यहाँ एस इक्वल टू कितना होता है वन, क्यों? क्योंकि दोनों है, दोनों अप फील्ड में है, तो one by two plus one by two तो वन आंसर मिल गई आपको। तो यहाँ टू एस प्लस वन है तो एस है, एस इक्वल टू वन लिख दो यहाँ, तो टू वन जा टू, टू प्लस वन तो थ्री आंसर मिल गया। यहाँ देखो ऑपोजिट डायरेक्शन है तो ऑपोजिट डायरेक्शन के लिए यहाँ one by two minus one by two वो जीरो हो जाएगा, तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी आपको टू इंटू जीरो जीरो हो गया प्लस वन, तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी की वैल्यू आपको वन मिली। तो पॉसिबल टर्म में आपको क्या करना है, उसकी जो भी पॉसिबिलिटी है इलेक्ट्रॉन फिलअप होने की पॉसिबिलिटी आपको लिखनी है। वो कैसे लिखनी है, आपको लास्ट वाला जो भी इलेक्ट्रॉन दिया है वहाँ से आपको क्या करना है, उसको ऑपोजिट ले जाना है, ठीक है। तो मैंने पहला ऑपोजिट में लिखा है, पहला यहाँ देखो पहला क्या किया मैंने, पहला अप फील्ड में लिखा, बाद में ये इलेक्ट्रॉन को ऑपोजिट में लिख लिया। अब क्या होगा यहाँ तीसरी पॉसिबिलिटी उसकी है कि दोनों को डाउन फील्ड में रख दो, लेकिन उसका आंसर है वो माइनस में आएगा, तो माइनस वाला आंसर यहाँ आपको मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम में अप्लाई नहीं करनी है, इसलिए मैंने यहाँ नहीं लिखा, ठीक है। लेकिन तीसरी पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है, तो यहाँ तो माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन हो तो उसका आंसर है वो माइनस में आएगा, माइनस थ्री आएगा, तो माइनस वैल्यू कंसिडर आपको नहीं करनी है, ठीक है। अब आपको एल के लिए मैं यहाँ आपको एक इक्वेशन लिख दूँ, एल निकालने के लिए उसका इक्वेशन है L one plus L two two L one minus L two, ठीक है। ये इक्वेशन है वो मैंने लिख लिया। एल निकाला पॉसिबल टर्म के लिए, ग्राउंड स्टेट के लिए तो आपको वही अप्लाई करना है, L one into M one plus L two into M two. लेकिन यहाँ आपको क्या करना है तो कि यहाँ पॉसिबल टर्म के लिए एल का इक्वेशन है वो L one plus L two two L one minus L two तक आपको ले जाना है। एल की वैल्यू आपको ऑर्बिटल से पता चल जाएगा, ऑर्बिटल आपको पता ही है कि जब एल है equal to zero one two three, यहाँ मैंने लिखा है, और थ्री होता है तो S P D and F orbital present है, ठीक है। तो यहाँ देखो पी ऑर्बिटल प्रेजेंट है यानी एल की वैल्यू कितनी हो गई वन, तो आपको यहाँ कितना लिखना है वन, वन प्लस वन तो टू हो गया, यहाँ टू वन माइनस वन तो जीरो हो गया, यानी एल की वैल्यू आपको कितनी मिल गई टू से लेकर जीरो तक, टू वन एंड जीरो, वो तीनों वैल्यू मिल गई। आपको पता ही है कि एल इक्वल टू जीरो होता है तो term S वन है तो पी, टू है तो डी, तो आपको ये तीनों टर्म है वो टर्म आपको मिल गया। आगे क्या करना है आपको, पॉसिबल स्पेक्ट्रल टर्म कितना मिले, तो क्या देखो यहाँ स्पिन मल्टीप्लिसिटी आपको दो मिली, थ्री भी मिली वन, तो एक के लिए आप एस है, एस के लिए वन भी लिखोगे, थ्री भी लिखोगे, पी के लिए वन भी लिखोगे, थ्री भी लिखोगे, डी के लिए वन भी लिखोगे, थ्री भी लिखोगे, ठीक है। तो आपको टोटल पॉसिबल टर्म है वो तीन में से कितने मिल गए, सिक्स, लेकिन उसमें से अलाउड टर्म है उसके लिए आपको रूल्स अप्लाई करना है। अलाउड टर्म निकालने के लिए आपको क्या करना है, उसका रूल्स है कि उसमें आपको एल है वो मैक्सिमम लेना है और स्पिन मल्टीप्लिसिटी मिनिमम लेनी है, ठीक है। तो देखो यहाँ एल मैक्सिमम टू का ही है, इसलिए मैंने डी लिख लिया यहाँ, ठीक है। आगे क्या करना है आपको, स्पिन मल्टीप्लिसिटी मिनिमम, यानी यहाँ थ्री भी है वन भी है, तो आपको सिलेक्ट मिनिमम करनी है, तो मैंने वन लिख ली। ये पहला रूल्स है। दूसरा रूल्स यहाँ भी मैंने लिखा है, तो डी के बाद कौन सा एल हाईएस्ट होता है, डी के बाद डी का ज़्यादा और उसके बाद वन है वो पी का है, तो मैंने यहाँ पी लिखा। और मिनिमम स्पिन मल्टीप्लिसिटी वन है, लेकिन उसका दूसरा रूल्स ए कि नियरेस्ट दो जो दो बाजू बाजू का टर्म है उसमें स्पिन मल्टीप्लिसिटी सेम नहीं होना चाहिए। नियरेस्ट टर्म है यानी उसका जो बाजू वाला टर्म है वो बाजू वाला टर्म का जो भी स्पिन मल्टीप्लिसिटी है वो सेम नहीं होनी चाहिए, इसलिए मैंने क्या कर दिया यहाँ क्रॉस कर दिया, ये अलाउड नहीं है। क्यों? क्योंकि उसका दूसरा रूल्स ये है, पहला रूल्स ये है कि एल हाईएस्ट होना चाहिए और एम एस मिनिमम होना चाहिए, तो ये तो हो गया। उसके बाद पी, ठीक है, हाईएस्ट के बाद ए वन वाला आएगा, तो उसके लिए ए वन वैल्यू है वो मिनिमम है, लेकिन उसका दूसरा रूल्स है कि बाजू बाजू में दो स्पिन मल्टीप्लिसिटी सेम नहीं होनी चाहिए, तो मैंने क्या कर दिया यहाँ रॉन्ग कर दिया, ये अलाउड नहीं है, तो आपके पास बचा क्या है, पी थ्री ही होगा, ठीक है। बाद में यहाँ एस, तो एस के लिए आपको मिनिमम वैल्यू, तो देखो यहाँ थ्री है और यहाँ वन, तो बाजू बाजू में स्पिन मल्टीप्लिसिटी सेम नहीं है, इसलिए उसका अलाउड टर्म ये है। स्टेबिलिटी की बात करें तो स्टेबिलिटी का रूल्स है कि हाईएस्ट स्पिन मल्टीप्लिसिटी जिसकी है उसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ थ्री वन वन, देखो आगे मैं वो रूल्स आपको समझा दूं कि हाईएस्ट स्पिन मल्टीप्लिसिटी होनी चाहिए, तो यहाँ देखो हाईएस्ट स्पिन मल्टीप्लिसिटी है थ्री है, तो मैंने थ्री आगे स्टेबिलिटी ऑर्डर में सबसे आगे लिख ली, लिख लिया। बाद में क्या करना है आपको, आपको एस एन डी दोनों टर्म है, स्टेबिलिटी की बात करूं यहाँ वो रूल्स नहीं अप्लाई करना है कि बाजू बाजू में वन स्पिन, स्पिन मल्टीप्लिसिटी है तो कैंसिल हो जाएगा, वो तो अलाउड टर्म है ही अप्लाई करना है, ठीक है। देखो यहाँ डी टर्म है, तो डी टर्म के लिए मैंने यहाँ स्पिन मल्टीप्लिसिटी है वो तो दोनों की वन ही है, तो आपने क्यों डी आगे लिखा है? तो जब स्पिन मल्टीप्लिसिटी है सेम मिलती है आपको, तो आपको एल चेक करना है, एल हाईएस्ट उसकी स्टेबिलिटी हाईएस्ट, तो यहाँ स्पिन मल्टीप्लिसिटी से आंसर आप नहीं निकाल पाओगे क्योंकि दोनों की सेम है, तो आंसर निकालने के लिए आपको एल चेक करना है। एल यहाँ कितना होता है, डी होता है, तो एल कितना होता है आपको पता है टू होता है, और एस में तो जीरो होता है, तो जिनका एल हाईएस्ट है उसकी स्पिन मल्टीप्लिसिटी ओ सॉरी उसकी स्टेबिलिटी हाईएस्ट। तो ये स्टेबिलिटी ऑर्डर है।